हेलो गाइज वेलकेम बैक अगेन मेरे नाम है अमन्द बिना कोई रेडी के वीडियो शुरू करते हैं जहां हम बात करेंगे क्रिकेट में हुए 10 हाई वोल्टेज फाइट्स के बारे में नमबर 10 पर जो क्लिप है वो है ओस्टेरिया और इंग्लेंड के बीच 2013 में हुई एशर सीरीज के चौत है मैच का जहां जॉनसन बोल्स फैकनी के लिए आते हैं लेकिन केविन पिटर्सन साइड स्किन की वज़े से क्रीज से दूर हट जाते हैं इस से जॉनसन गुस्टा होकर बॉल्स होकर देते हैं वो इसके बाथ की गर्मा-गर्मी मेदान पर साफ तोर पर देखी जा सकती है इसके पीछे की एक्चुल स्टोरी जॉनस अपनी ओटो बायोग्राफी में बताते हैं जहां वो बताते हैं कि इस मैच से पहले वर्मप के दोरान पीटर्सन बार बार जान बूच कर बॉल उनकी तरफ मार रहे थे इसकी वज़े से मेरान के बार भी उनके बीच जड़प हो चुकी थी और शायर भाई गुस्ता मेरान पर भी देखने को मिल गया ये वीडियो वर्ल्ड कप 2011 के पहले मेच का है जहां विराट कोली बांगलेशी की लाड़ी रुबैल हुसेन को वर्ली अब्यूस कर देते हैं वियो और सोनों की विराट कोली अपने करियर की अल्ली एज में कितने एग्रेसिव थे इन दोनों की लाड़ियों की बीच राइवल्री अंडर 19 से ही चल रही है जो अकसा मिलान पर देखने को भी मिल जाती है ये इंसिडेंट जन्वरी 2013 में ओस्त्रेलिया और स्रिलंका की बीच मैलबन क्रिकेट ग्राउंड में हुए T20 मैच का है चहां ओस्त्रेलिया को जीत के लिए आखरी बोल पर चार रनों की जरुद होती है श्री लंकान कैप्टन एंजिलो मैथ्यूस फिल्डिंग सैट करने में टाइम ले रहते हैं जिस पर मैक्सिवेल एंड श्री लंकान प्लेयर्स में कहा सुनी हो जाती है बाद में मैक्सिवेल ने ट्विटर पर इस इंसिदेंट पर श्री लंका टीम से माफी भी मांगी थी ये कलिए पाकिस्तान और श्री लंका के बीच अगस्तर 2014 में हुए थर्ड टीविंटी का है श्री लंका की बैटिंग के दो रहां एहमेश रजाद और दिलशान में कहा सुनी हो जाती है एंड इवन श्रजाद दिलशान को धक्का भी मार देते हैं इस मैच के बाद कर एक और सीन भी सामने आता है जिसमें खिलाडी जब मैदान से बाहर जा रहे होते हैं तब एहमेश रजाद दिलशान को उनका धम परिवतन करने के लिए बोलते हैं जो आप इस क्लिप में साफ तरीके से सुन भी सकते हैं यह इंसिडेंट 2017 में हुई केरिबियन प्रीमियर लीग का है पारी के 16 वे ओवर में रकीम कौन ओवल बैटिंग कर रहे थे था पोलाड की बोल उनके पेट में जा लगती है जिसके बाद रकीम पेन के वज़े से 18 वे ओवर में 44 गेंडों पर 78 नन मना कर रिटारों कर जा रहे होते हैं लेकिन इसी बीच पोलाड साड़े 6 फिट लंबे और 143 किलो वेट के रकीम कौन ओवल को ना खेल पाने पर सुना लग जाते हैं जो इस क्लिप में साफतो पर देखा जा सकता है ये क्लिप 2009 में इंडिया उस्टिलिया की बीच हुए नागपुद वंडे का है पहली इनिंग के 28 वोवर में जब धोनी इदन के लिए दोड़ते हैं तो जॉनसन उनके रास्ते में आ जाते है वो धोनी जॉनसन से टकरा कर नीचे गिर जाते है वो जास के बाद तो आप दोनी का गुस्ता देगी सकते है इस इंसिडेंट के बदले में धोनी अगली ही गेन पर एक कड़क चोका जड़ देते हैं बाद में इस मैच में धोनी ने एक सो साथ दनों की शत्किय पारी खेली एंड इंडिया ने इस मैच में उस्टेलिया को 354 दनों का टारगेट भी दिया ये इंसिडेंट एशिया कप 2010 का है गोतम गंबिर बेटिंग कर रहे होते हैं सही रजमल की गेन पर कामना अकमल कॉट बिहाइंड के अपिल करते हैं लेकिन गंबिर आउट नहीं होते हैं इसके बाद ट्रिंक्स ब्रेक में दोनों की लाडियो की बीच कहा सुनी हो जाती है तब ही दोनी बीच बचाओ करते हुए हसते हुए गंबिर को दूर ले जाते हैं ये क्लिप भी सेम मेच का है मेच की सेकंड इनिंग का सेतर सो ओवर शोयब बक्तर डाल रहे थे और क्रीज परते हरबजन सिंग ओवर की दूसरी गेन पर हरबजन सिंग शोयब को चक्का मार देते हैं इसके बाद शोयब बक्तर जब मेच का उनन चांस ओवर लेकर आते हैं तो आखरी दो गंदो पर हरबजन सिंग क्रीज पर होते हैं वो शोयब उनको दो बाउंसर स्डॉट निकाल देते हैं इस पर दोनों की लाडियों में कहा सुनी हो जाती है मेंच का पी रोमान चक था आख्ती दो गेंदों पर भाद को जीत के लिए तीन दनों की सुरॉट होती है लेकिन हरबजन सिंग मोहमद आमेद की गेंद पर छक्का मार कर भाद को जीता देते हैं आख्ती हा देतक बुक्याओ पाद ही युटे युट फिरीग युटा से लाद पूटे इंद भी आमेदेए the hands went high up in the air and what a strike Halberdhan saying the hero Halberdhan saying the king fantastic pictures what a game that wasn't very nice but this incident in 2007 in India and Pakistan in which Gautam Gambir and Shai Afridi are literally in the country in this team in this team कि अच्छाइब आफीदी को घचका भी लगा ग्वातन गंदूर जो है वह आंखों में अंखे डाल के बात करना चाहरे हैं आफीदी इंसे अर्गुमेंट करना चाहरे है अग नजर आ रही है जरूर यह तो प्रांसलेट आप ही करेंगा रवीज लिप रीडिंग आपको आती है मैंने अगर ट्रांसलेट किया तो बहुत ज़ादा हाँ और शायद लोगों को टीवी बन करना पड़ जाए तूकर इसमें बहुत ज़ादा सेंसर्शिप की जरूरत होगी यह कलिए पाकिस्तान सूपर लीग का है जहां वहाब रियाज अपनी बॉल पर एहमर शजाद को क्लीन बॉल्ड कर देते हैं और फिर इसके बाद का या सीन दो आप देग देखते हैं किलर रिसपांस व्यक घ्रिकत वैज़ दर सेंसर्शब कर देखते हैं यह थे वो 10 क्रिकेट के high voltage fights चिन में खिलाडी मेडान पर भिरते हो दिखाए दिये इस वीडियो के आने वाले नेक्स्ट पार्ट में आपको ओल भी एक्साइटिंग इस देखने को मिलेंगे आपको रही रही है लिए है लिए रही में आपको काके है लीपटन ट्राथ हो टो प्रश्ट नाँ हो ओ की तो